आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो गाइज हमें यहाँ पे इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि an ionic bond is the electrostatic attraction between positive and negative ions which are formed by two different elements when. तो यहाँ पे हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये बताना है हमें कि एक ionic bond जो होता है वो कैसे फॉर्म होता है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ionic bond is electrostatic attraction between positive and negative ions, ठीक है। और ये दो एक मतलब दो अलग-अलग एलिमेंट्स के जो आयंस होते हैं, ठीक है। तो ये लिखा हुआ मैं ionic bond कैसे फॉर्म होते हैं, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव आयन होता है और दोनों ही क्या होते हैं, अलग-अलग एलिमेंट के होते हैं, ठीक है। और हमें बताना है कि उनका क्या है। यहाँ ऑप्शन देखें तो ये लिखा है both have low negative electron gain enthalpy, both have high ionization enthalpy. तो मतलब कि हमें बताना है कि उनका आयनाइजेशन इंथैल्पी और इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी से क्या रिलेशन है, ठीक है। तो अगर हम देखें तो हमारा ionic bond कैसे बनता है। ionic bond में पहले तो हमारे कैटायंस और एनायंस बनते हैं, मतलब कि पहले पॉजिटिव आयंस और निगेटिव आयंस फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है एक्चुअली कि इसमें एक एटम के पास क्या होता है, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, और उसको लूज कर देगा तो वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेंड कर लेगा। और दूसरे एटम के पास क्या होता है, वो एक इलेक्ट्रॉन अगर उससे ले लेगा तो वो क्या होगा, वो भी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लेगा, ठीक है। तो इसमें क्या होती है, एक इलेक्ट्रॉन की शेयर, इलेक्ट्रॉन एक एटम दूसरे एटम को दे देता है और इसी तरह हमारा ionic bond बनता है। और वो डिपेंड करता है हमारा कि कितने इजीली हमारा जो पॉजिटिव आयन और निगेटिव आयन फॉर्म हो रहे हैं, ठीक है। तो, तो अगर एक कोई एटम मान लीजिए एम है, अगर इसको पॉजिटिव आयन बनाना है हमें, मतलब इसमें इससे एक इलेक्ट्रॉन निकालेंगे हम, तो इसकी क्या होनी चाहिए, इसकी आयनाइजेशन एनर्जी होनी चाहिए, ये काफ़ी कम होनी चाहिए, तभी ये एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, ठीक है। और ये एम प्लस आयन बन जाएगा, मतलब कि पॉजिटिव आयन बन जाएगा, ठीक है। और अगर दूसरा अगर हम देखें, अगर ये मान लीजिए इसको हमें क्या करना है, इसको हमें एक इलेक्ट्रॉन इसको देना है, तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, इसके लिए इसकी इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी होनी चाहिए, वो क्या होनी चाहिए, वो बहुत ही ज़्यादा होनी चाहिए, तभी वो ईजिली क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ले लेगा और निगेटिव आयन बना लेगा, ठीक है। और ये दोनों एक दूसरे से कॉम्बाइन करके क्या है कि ionic bond बना लेंगे। तो इसके लिए हमें कंडीशंस क्या चाहिए, इसके लिए कंडीशन होनी चाहिए कि जो ये हमारा जो पॉजिटिव आयन का जो एलिमेंट है इसकी आयनाइजेशन इंथैल्पी ये होनी चाहिए लो, और जो आ, ये हमारा जो निगेटिव आयन बनाएगा जो एलिमेंट, उसकी क्या इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कितनी क्या होनी चाहिए, इसकी इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी होनी चाहिए बहुत ही ज़्यादा हाई, तभी ये इजीली इलेक्ट्रॉन क्या एक्सेप्ट कर लेगा। Of other element a low of one element. तो ये हमारी कंडीशन है, और ये ऐसा कंडीशन कौन से ऑप्शन में है, तो हमारे पास है ये थर्ड ऑप्शन कह रहा है one of the elements has low ionization enthalpy and other has a high negative electron gain enthalpy. तो ये थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।